हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? फ्रेंड, आप लोग का मेरे चैनल में आप लोग को स्वागत है। और फ्रेंड, आज ये वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ डेल का जो laptop है, ये मतलब ये जो प्रॉब्लम आ रही है इसमें no bootable device strike the F one to retry boot. तो इस तरह का जो ऑप्शन फ्रेंड आती है, ये आपका ज़्यादातर आपका ऐसा होता है कि आपके laptop में हार्ड डिस्क डिटेक्ट नहीं करती है, जिसके कारण ये प्रॉब्लम होती है। तो ये हार्ड डिस्क डिटेक्ट किस कारण से नहीं होता, या फिर आपका हार्ड डिस्क ख़राब है, या फिर बायोस में सेटिंग में प्रॉब्लम है, या फिर हार्ड डिस्क सही से नहीं लगा हुआ है। तो सबसे पहले हम laptop को ऑफ़ करते हैं और बायोस का जो सेटिंग होता है हम उसे चेक करेंगे कि बायोस में हमारा कुछ तो आ, सेटिंग में कुछ गड़बड़ तो नहीं है। तो अगर बायोस में अगर ठीक हो जाता है तो फिर हमें हार्डवर्क हार्डवेयर जो प्रॉब्लम होती है हार्ड डिस्क का, उसे करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो सबसे पहले बायोस को आप सेटअप चेक कीजिएगा। ये जो प्रॉब्लम होती है हार्ड डिस्क आपका मतलब शो नहीं होता, जिसके कारण ये आपका विंडोज़ में इंटर नहीं हो पाता है। तो ये रिस्टार्ट फिर से मैं चालू करके देखा, सेम प्रॉब्लम मतलब सेम ही एरर आ रही है मेरे पास। तो ये प्रॉब्लम जो ठीक करना, इसे हम कैसे ठीक करेंगे? तो सबसे पहले F2 जो ऑप्शन जो सेटअप फाइल मतलब F2 press करके सेटअप में हम जो एंटर करेंगे बायोस का, तो F2 आप प्रेस कीजिएगा डेल का laptop में। अदर laptop में F10 होता है, F2 भी बहुत सारे laptop में होता है। तो हम F2 press करते हैं डेल के laptop में, और F2 press करने के बाद देखिए जो बायोस का सेटअप आया है, तो इस सेटअप में आपको ऐसा करना होगा कि बूट सीक्वेंस जो है, बूट सीक्वेंस में आपको एंटर करना होगा। और क्योंकि बूट सीक्वेंस में सारा सेटिंग मतलब आपका जो बूट डिवाइस आप जिसमें बूट कराना चाहते हैं इसी में आपका सेटिंग रहेगा। तो देखिए ये लेजेसी U E F I जो सेटिंग है ये अभी यू ई एफ आई में किया हुआ है। तो हम ऐसा करेंगे कि हम ऊपर का लेजेसी जो है वो लेजेसी में हम आ, मतलब इसे ऑन करके देखेंगे, मतलब लेजेसी में सिलेक्शन करके हम देखेंगे ये हमारा सारा कुछ दिख रहा है कि नहीं, क्योंकि यू ए एफ आई में ऐसा कुछ ऊपर में बूट सीक्वेंस में ऐसा कुछ दिख नहीं रहा है। तो लेजेसी में देखिए हम जैसे सिलेक्शन किए हैं हमारे ऊपर के हिस्से में बहुत सारे ऑप्शन आ गए हैं, जिसमें आपका हार्ड डिस्क, डीवीडी, जो भी आपका डिवाइस लगा हुआ सारा कुछ शो कर रहा है, पहले शो नहीं कर रहा था। तो हम लेजेसी में आप भी ऐसा ट्राई कीजिएगा, लेजेसी में बूट, लेजेसी में ऑप्शन में सिलेक्शन कीजिएगा और अपना मतलब सिलेक्शन करने के बाद ऐसा होता है कि नीचे का जो ऑप्शन होता है वो अप्लाई करना होता है। तो अभी अप्लाई का ऑप्शन नहीं आ रहा, फिर से हम उसे व्यू करते हैं और फिर हम लेजेसी में एक बार यू एफ आई में करके फिर से लेजेसी में करते हैं। हाँ देखिए ये अप्लाई का ऑप्शन अब हमारे पास ये लेजेसी में सिलेक्शन किए हैं और अप्लाई का ऑप्शन आया है। तो हम अप्लाई करके फिर एग्ज़िट करेंगे। तो अप्लाई हम यहाँ से कर कर दे रहे हैं और एग्ज़िट करेंगे। उसके बाद हम देखते हैं कि प्रॉब्लम हमारी ठीक होती है कि नहीं। आप भी सेम प्रोसेस को फॉलो कीजिएगा फ्रेंड। डेल का laptop में आपका भी प्रॉब्लम जो है वो हार्डवेयर अगर प्रॉब्लम नहीं रहा तो ठीक हो जाएगा। अगर ठीक नहीं होता तो फिर हार्डवेयर आपका देखना होगा, हार्ड डिस्क चेंज करके दूसरा हार्ड डिस्क लगा के आपको चेक करना होगा। तो हम यहाँ पे आ, हमारा laptop देखिए अभी ऑन हो रहा है और देखिए प्रॉपर तरीके से हमारा आ, मतलब ओएस में जो है लोडिंग होना स्टार्ट हो गया है। तो ये जो प्रॉब्लम थी फ्रेंड, ये आपका हमारा मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम, ये हार्ड डिस्क जो है ये हमारा किसी कारण से ये बूट सीक्वेंस से आपका हट गया था, जिसके कारण ये प्रॉब्लम हुआ था। तो हम बायोस में सेटअप किए, तो सेटअप करने के बाद ये आपका ठीक हो गया। तो बहुत बार ऐसा बायोस में ही प्रॉब्लम होती है जिसके कारण ये मतलब आपको समझ में नहीं आता है कि कैसा क्या करना होगा, हार्ड डिस्क ख़राब या फिर आपका क्या मतलब laptop में क्या हुआ वो आपको पता नहीं चलता है। तो पहले सबसे पहले जो नॉर्मल मेथड होता है, जो नॉर्मल प्रोसेस होता है, इसे आप ठीक करके देखिएगा। कोई भी laptop हो उसका अलग-अलग बायोस का सेटिंग होता है, सेटिंग में जाकर आपको उसे सेटिंग करना होता है। तो अभी जो laptop जो है डेल का, ये हमारा मतलब पूरी तरह चालू हो गया है और ये इसमें ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं था। ये केवल बूट सेटिंग ऑप्शन में ही आपका सेटिंग किया हुआ था, जिसके कारण ये आपका बूट एरर दे रहा था, नो Bootable डिवाइस ऐसा कुछ जो एरर दे रहा था, इसी कारण से। ठीक है फ्रेंड, तो ये वीडियो आपको जहाँ तक अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you for watching.